प्रणाम, मैं praveen pandey और आप देखना शुरू कर चुके हैं Pandit ji. आज हम बात करेंगे जप की माला के बारे में। इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं कि kaise जप करना चाहिए, क्या एक माला से आप कई जप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, जैसे कि एक माला से आप कई मंत्र जप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। क्या जाप करने के लिए, जाप करने वाली जो माला होती है जिससे हम जाप करते हैं, क्या हम उसे अपने गले में भी धारण कर सकते हैं? क्या अलग-अलग sadhanaओं में अलग-अलग मालाओं की आवश्यकता हमें पड़ेगी? तो आज हम इन्हीं सारे पॉइंट्स पर चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना विलंब किए वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं इन प्रश्नों के बारे में। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि क्या एक माला से कई मंत्रों का हम जप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। देखिए, अगर आपके पास रुद्राक्ष की माला है, अगर रुद्राक्ष की माला आपके पास उपस्थित है, वो चैतन्य है, तो आप किसी भी मंत्र का जप रुद्राक्ष की माला पर कर सकते हैं, कुछ एक मंत्रों को छोड़कर। एग्जाम्पल के लिए माँ बगलामुखी, माँ बगलामुखी का जप केवल और केवल पीली हल्दी की माला पर ही किया जाता है। अब ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये लगभग 90% गृहस्थ लोगों को ध्यान में रख के बता रहा हूँ। जहाँ पे मैं साधक लोगों की बात करूँगा वहाँ मैं साधक शब्द का उल्लेख अवश्य करूँगा। अब देखिए, सबसे पहले जप के बारे में कुछ चीज़ें जान लीजिए। जप के बारे में जो चीज़ें हैं कि देखिए अलग-अलग चीज़ें होती हैं। अब जैसे आप घर में जप कर रहे हैं तो घर का जप निस्वार्थ होता है। इसमें बहुत सारे लोग श्री कृष्ण या उनके बाल रूप के किसी नाम का जप करते हैं, भगवान विष्णु के नाम का जप करते हैं। इसके अलावा पता चला कि तुलसी जी के नाम का जप करते हैं, श्री राम का जप कर रहे हैं, माँ दुर्गा का जप कर रहे हैं, या दुर्गा अष्टाक्षरी नावार्ण मंत्र हुआ, दुर्गा एकाक्षरी मंत्र हुआ, अथवा भगवान सूर्य का मंत्र हुआ, या बृहस्पति भगवान का मंत्र हुआ, भगवान भोलेनाथ का हुआ, पंचाक्षरी मंत्र हुआ। तो इस तरह के जो मंत्र आप निस्वार्थ भाव से कर रहे हैं, घर में पूजन करके कर, कर रहे हैं, तो उसे आप रुद्राक्ष की माला पर जप कर सकते हैं। चूंकि आप अगर विष्णु भगवान हैं तो वहां पर आपको चंदन अथवा तुलसी की माला का प्रयोग करना चाहिए, लेकिन अगर वो माला उपस्थित नहीं है आपके पास तो आप रुद्राक्ष की माला का प्रयोग करें। अब प्रयोग के बारे में थोड़ा सा चीजें जान लीजिए। जब भी आप जप करने के लिए बैठें, जब भी आप जप करने बैठें तो आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। आपके पास एक चैतन्य माला होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास एक जप मालिका अवश्य होनी चाहिए। कभी भी अगर आप जप कर रहे हैं तो खुले में माला लेकर मत जपिए, ये नहीं जपना चाहिए, इससे दोष लगता है, इससे आपके द्वारा जपी गई ऊर्जा व्यर्थ चली जाती है। सो हमेशा जप मालिका का प्रयोग करें। अगर आपके पास जप मालिका नहीं है तो किसी ऐसे कपड़े का प्रयोग करें जो साफ सुथरा हो, मंदिर में ही यूज किया जाता हो।
दूसरी बात कि कभी भी आपकी जप मालिका या जिस कपड़े से आप माला को ढककर जप कर रहे हैं वो गीला नहीं होना चाहिए, गंदा भी नहीं होना चाहिए। इन केस <coughs> अगर आपने जप मालिका अथवा उस कपड़े को धुला है और वो सुबह तक नहीं सूखा या आपके पूजन करते वक्त नहीं सूखा हुआ, तो आप क्या करें, आप सात बार उसे फटकार के मतलब झिड़क दें और उसके बाद उससे आप अपने हाथ को ढककर अथवा जप मालिका है तो उसमें माला को प्रविष्ट कराकर अपने हाथ को उसमें रखकर आप जप कर सकते हैं। क्योंकि जब आप सात बार उसे छिड़क देते हैं तो वो सूखा हुआ मान लिया जाता है, उसमें कोई दोष नहीं लगता है। इसके अलावा अब देखिए कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी, ये खुद ही आपको ध्यान चीज़ों चीज़ों के लिए प्रति अवेयर होना होगा। जैसे मार्केट में अगर आप जाएंगे माला लेने के लिए तो अस्सी रुपये से स्टार्ट हो जाती है, अस्सी रुपये से दो दो हज़ार रुपये तक की माला आती है। परंतु मार्केट में अगर आप रुद्राक्ष की एक माला लेने जाएं, पता चला इस दुकान पे अस्सी रुपये की है, अगली दुकान पे डेढ़ सौ रुपये की है, किसी दुकान पे सौ रुपये की, किसी दुकान पे पचास रुपये में ही मिल जाएगी। तो नकली माला से जप मत करिए, उससे बेहतर है कि आप कर माला पर जप करें। कर माला का जप बहुत ही उत्तम माना गया है संध्या काल में। जब आप संध्या कर रहे होते हैं, त्रिकाल संध्या या द्विसंध्या कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे कर माला मतलब अंगुलियों पर जप करना बहुत उत्तम माना गया है। नकली माला पे जप करने से अच्छा तो यही है कि आप 21 बार, 41 बार या जो भी है वो आप कर माला पर ही जप कर लें। जब भी आप माला लें तो ओरिजिनल माला लेने की कोशिश करें, किसी अच्छे दुकानदार से ही लें। और ये हमेशा याद रखें कि सत्तर अस्सी रुपये में आपको माला तो नहीं मिलनी है, ओरिजिनल माला तो नहीं मिलनी है। दूसरी चीज़ कि चैतन्य माला का प्रयोग करें। आपकी माला प्राण प्रतिष्ठित होनी चाहिए, भले ही आप घर में पूजन कर रहे हैं, माला आपकी प्राण प्रतिष्ठित होनी चाहिए। अब प्राण प्रतिष्ठित होने से क्या लाभ है? अब देखिए इस चीज़ को ऐसे समझिए कि आपकी मोबाइल में सिम लगा हुआ है बेहतरीन, लेकिन उसमें रिचार्ज ही नहीं है ना, आप अब उससे किसी से बात कर सकते हैं, ना मैसेज कर सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं। वो केवल एक खिलौना आपके पास बन के रह गया है मोबाइल। सेम उसी तरह से अगर आपके आपका जो आपकी जो माला है उसे आप मोबाइल मान लें तो रिचार्ज आपका चैतन्य है, प्राण प्रतिष्ठा है उस माला की। अगर आपने प्राण प्रतिष्ठा नहीं की है तो वो माला आपके लिए कुछ भी नहीं है, कोई लाभ उस माला से आपको नहीं मिलने वाला है। तो हमेशा जब भी आप जिस भी माला सर से जप करें, आप हमेशा चैतन्य माला का ही प्रयोग करें। अब इसमें कुछ बातें आती हैं कि जैसे मैंने कहा कि अगर आपके पास उपयुक्त माला नहीं है उस देवी या देवता की जिनसे उनकी पूजन या जप करना चाहिए, तो आप रुद्राक्ष की माला यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ये भी आपको लाइटली बता दूं कि कुछ देवी देवता जो अक्सर हम घर में पूजा करते हैं, उन उनकी किस किस माला पे हमें जप करने करना चाहिए। देखिए, अगर आप सूर्य भगवान का जप कर रहे हैं तो माणिक्य की माला पे जप करिए अथवा लाल चंदन की माला पर जप करिए। शिव जी का अगर आप जप कर रहे हैं तो औघड़दानी है, रुद्राक्ष की माला पर जप करिए। भगवान बृहस्पति का अगर जप करते हैं तो पीली हल्दी की माला हो, काफी उत्तम है, बहुत उत्तम है। भगवान विष्णु और श्री कृष्ण की अगर हम बात कर लें, इनके किसी भी रूप की हम बात कर लें, सफ़ेद चंदन अथवा तुलसी की माला का आप प्रयोग करिए, बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छे फल आपको मिलेंगे। परंतु इनके साथ नियम भी होते हैं, तुलसी की माला के साथ बहुत नियम होते हैं, ये ध्यान रखिए। इन चीज़ों को मजाक में कभी न लें। अगर आपने मजाक में लिया तो आप पाएंगे तो थोड़ा बहुत या शायद न पावे, लुटा बहुत कुछ बैठेंगे, क्योंकि जो भी तपोबल आपके अंदर है वो क्षीण होता जाएगा, आपको दोष लगेगा। क्या फ़ायदा ये चीज़ें करने से। मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप आपके पास माला हो तभी आप जप करेंगे, नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं। लेकिन अगर आप नियम फॉलो कर रहे हैं तो पूरा नियम फॉलो करिए। अब ऐसा नहीं कि भाई आप नियम फॉलो कर रहे हैं, आरटीओ का नियम फॉलो कर रहे हैं, लाइसेंस भी है आपके पास, हर चीज़ है, गाड़ियाँ चलाना नहीं आ रहा, ले जा रहे हैं कहीं बगल में ठोक दे रहे हैं, आप नो एंट्री में ही घुसे चले जा रहे हैं, तो भाई दंड तो मिलेगा ही मिलेगा। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखें। माँ लक्ष्मी की अगर आप पूजन कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, स्फटिक की माला का प्रयोग करिए, अति उत्तम है। कमल गट्टा, लाल चंदन और सफ़ेद चंदन की माला का भी प्रयोग किया जाता है। महाकाली की अगर मैं बात करूं, माँ काली की बात करूं, इनके किसी भी रूप की अगर आप बात कर लीजिए, दक्षिणेश्वर काली हो अथवा आप ले लीजिए शमशान काली या कोई भी इनके रूप की रूप का वर्णन करें, अगर उनका आप जप कर रहे हैं तो काली हल्दी की माला से इनका जप किया जाता है। इसके अलावा अंबिका, माँ अम्बा, माँ दुर्गा का अगर आप कर रहे हैं तो वहाँ पर आप स्फटिक की माला और लाल चंदन की माला का भी प्रयोग कर सकते हैं। परंतु इन सब में सर्वोत्तम रुद्राक्ष की माला कही जाती है। अगर ये मालाएं आपके पास उपस्थित नहीं है तो, ये मालाएं आपके पास उपस्थित हैं तो चैतन्य होना अति आवश्यक है। परंतु अगर आपके पास रुद्राक्ष की माला है, वो आपने चैतन्य नहीं भी की है तो वो अपने आप में चैतन्य रूप में होती है, कुछ हद तक वो खुद ही चैतन्य रूप में रहती है। सो रुद्राक्ष की माला, इन मालाओं के अनुपस्थिति में रुद्राक्ष की माला से आप जप कर सकते हैं। माँ बगलामुखी, अगर माँ बगलामुखी के जप की हम बात करें तो केवल और केवल पीली हल्दी की माला से आप जप करेंगे। अब देखिए, इतनी सारी ज्ञान की बातें हो गई, कुछ प्रैक्टिकल बात भी हो जाए। प्रैक्टिकल बात यह है कि आपको नहीं आता कि आप कैसे माला को प्राण प्रतिष्ठित करें।
ठीक है, Pandit ji आपको जल्दी मिल नहीं रहे हैं। अगर आप किसी Pandit ji से कह भी रहे हैं तो पता चला वो बोल रहे हैं कि भैया ये माला तो चार हज़ार रुपये लगेगा इसको प्राण प्रतिष्ठित करवाने में, अथवा आपको नहीं मिल रही है, योग्य ब्राह्मण नहीं है, तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे? शॉर्टकट है, परमानेंट इलाज नहीं है। पेट दर्द हो रहा है आपका तो मेडिकल स्टोर से आप एक दवा लेके खा लेंगे, दर्द की कुछ देर के लिए राहत मिलेगी, हमेशा के लिए राहत नहीं मिलेगी। तो ये एक शॉर्टकट इलाज ही मैं बता रहा हूँ, ये परमानेंट नहीं बता रहा हूँ। आप करें क्या कि भगवान के सामने जहाँ पे आप पूजन करते हैं वहाँ पर आप अपने माला को, जप मालिका को रखें। जब आप पूजन करने जाएं, मतलब जिस दिन आप खरीद के लाते हैं उस दिन जल से धुलकर भगवान के पास रख दें। फिर जब आप पूजन करने सुबह के समय जाएं, वैसे अगर आप इसको प्राण प्रतिष्ठित करना चाहते हैं तो सोमवार का दिन बहुत अच्छा रहता है, भगवान शिव का दिन है, इस दिन करें, बहुत उत्तम फल मिलेगा। आप जब प्राण प्रतिष्ठित करने जाएं तो आपको कुछ चीज़ों की आवश्यकता होगी। आपको गाय का दूध नहीं मिलता है, भाई मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप देखिए, ये जो मैं अभी बोला मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, इसे दिल से मत लीजिएगा, ये एक प्रॉब्लम मतलब एक कहावत सी बनी हुई है जनमानस में, सो मैं इसे यूज़ कर लिया हूँ। अगर इस बात से किसी को दुख पहुँचता है या कुछ होता है तो मैं क्षमा याचक हूँ, हाथ जोड़ के उनसे क्षमा मांगता हूँ। महात्मा गांधी हमारे राष्ट्रपिता हैं, मैं उनका अपमान नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप जब भी उसको अपनी माला को प्राण प्रतिष्ठित करना चाहें तो आपको कुछ चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। आप चंदन थोड़ा सा रख लें अपने पास, इसके अलावा गंगा जल की व्यवस्था कर लें, थोड़ा जल रहे, गाय का दूध रहे। गाय का दूध नहीं है तो जो दूध आपके यहाँ आता है, पैकेट वाला भी दूध है चलेगा, परंतु उबला हुआ ना रहे, कच्चा दूध ही रहे। थोड़ी सी दही मिल जाए तो अति उत्तम है, देसी घी मिल जाए, ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अब करेंगे क्या आप कि एक ताम्र पात्र पात्र ले लें। अगर आपके पास ताम्र पात्र नहीं है तो भाई स्टील चलेगा, लेकिन स्टील नहीं लेना चाहिए, नहीं यूज़ करना चाहिए स्टील की थाली का। ताम्र पात्र भले छोटी सी कटोरी आप ले लें, ताम्र पात्र खरीद लें, चालीस पचास या सौ रुपये में आपको अच्छा ताम्रपात्र मिल जाएगा। ताम्रपात्र ले लें। सर्वप्रथम आप गंगा जल से जल से माला को धुल लें, माला को धुल लें। हाँ, एक साफ कपड़ा आपके पास होना चाहिए माला को पोंछने के लिए। इसके अलावा अगर पीपल का पत्ता मिल जाए तो उत्तम है, न मिले तो कोई दिक्कत ही नहीं है। आप सर, सर्वप्रथम पानी से, जल से आप माला को धुल लीजिए। जल से धुलने के बाद आप उसे गंगा जल से धुल लीजिए। गंगा जल से जब आप धुल लेते हैं तो कपड़े से पोंछ लीजिए। फिर घी से उसे आप स्नान करा दीजिए। घी से स्नान कराने के बाद तत्पश्चात फिर से आप जल से उसे स्नान कराइए, कपड़े से पोंछ दीजिए।
जल से स्नान कराने के बाद आप दुग्ध से स्नान मतलब दूध से स्नान कराइए। फिर उसके बाद तत्पश्चात फिर आपको जल से स्नान कराना है। मतलब जब भी किसी पदार्थ से आप उन्हें माला को स्नान करा रहे हैं तो उसके बाद आपको जल से स्नान कराना है, ठीक है। इसी तरह हल्दी से, सॉरी, आप दही से स्नान करा लीजिए, फिर जल से धुल लीजिए। लास्ट में गंगा जल से आप उन्हें धुलकर, पीपल के पत्ते अगर आपके पास हैं तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। उसी ताम्र पात्र में अगर पीपल के पत्ते हैं तो अष्टदल बना लीजिए, मतलब आठ पीपल के पत्ते लगा लीजिए, उसे अष्टदल कमल बोलते हैं। उसके ऊपर माला को रख दीजिए, माला को रख के भगवान के पास रख दीजिए। आप अपनी पूजा करिए। पूजा करते वक्त माला के ऊपर, सुमेरु के ऊपर भी चंदन लगाइए, अगरबत्ती दिखाइए और अपने जब आपकी पूजा स्टार्ट हो रही हो तो अपने लेफ्ट हैंड को अपने हृदय पे रखते हुए अपने राइट हैंड को सुमेरु को स्पर्श करिए और पंद्रह बार ओम शब्द का उच्चारण करिए, ओम मंत्र का, ओम नाद का उच्चारण करिए। तो इसका उच्चारण जब आप कर लेते हैं तो ये प्राण प्रतिष्ठित माला आपकी मान ली जाती है। परंतु अभी यही खेल खत्म नहीं होगा। आप इतना करने के बाद इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए कि पंद्रह बार ही होना चाहिए, पंद्रह बार ही आप ओम का जाप करेंगे। सोलह बार अगर हो गया तो फिर ये अशुद्ध हो जाएगा, क्योंकि सोलह बार कहीं और प्रयोग किया जाता है। सोलह बार कहाँ प्रयोग किया जाता है ये इसकी चर्चा मैं कभी किसी और वीडियो में करूँगा। तो आप पंद्रह बार ओम उच्चारण कर दीजिए, आपकी माला शुद्ध और संस्कारित मान ली जाती है। उसे चौबीस घंटे तक वहीं पर छोड़ दीजिए भगवान के पास। शाम को फिर आप पूजन करने जाते हैं, माला का पूजन करिए, भगवान का पूजन करिए, नॉर्मल अपने पूजा करिए। जब सुबह आप जाते हैं वहाँ पर माला को लीजिए, आप जप मालिका में उसे प्रविष्ट कराइए। सबसे पहला जप आपका श्री गणेशाय नमः अथवा गणेश जी का कोई भी मंत्र जप होना चाहिए। दूसरा मंत्र गुरु का होना चाहिए। आप या तो पहले गुरु का मंत्र कर लीजिए या गणेश भगवान का, परंतु ये दोनों में से कोई एक मंत्र सर्वप्रथम होने चाहिए। इसके बाद भगवान शिव का मंत्र जप कर लीजिए। आप नमः शिवाय कर लीजिए या ओम नमः शिवाय कर लीजिए या ओम ही केवल कर लीजिए। भगवान शिव का ध्यान करते हुए इतना कर लीजिए। इतना करने के बाद आपको जिसका भी जप करना है, जिस भी देवी देवता का जप करना है, आप उस पर जप करने के लिए स्वतंत्र हैं और आपकी माला चैतन्य है। मुझे लगता है आज के लिए बस इतना ही। अगर फिर भी कोई शंका शेष रह जाए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्प्ले पे आपको शो होता है, डिस्क्रिप्शन में भी रहता है, आप वहां से मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए प्रणाम।